हेलो फ्रेंड्स मैं हुआ नीश और क्या आपको पता है कि नासा एक कुत्ते को मंगल गरह पर भेजने वाला है मतलब साड़ा कुत्ता घर में जाए और त्वाटा कुत्ता मार्स पर और क्या आपको पता है कि आखिरकार वो कौन सा एस्ट्रोनौट था जिसने मून कुछ एस्ट्रोनौट करेंगे हर जगा कांड और क्या आपको पता है कि UK वाले चांद पर स्पाइडर भेजने वाले हैं और वो भी ऐसा वैसा स्पाइडर नहीं बलकि फुल्टू स्पेशल स्पाइडर तो वेल दोस्तों आज के फैक्ट्स मैं ऐसे ऐसे गिलेक्सी और ऐस दोस्तों आपको तो पता ही होगा कि 20 जुलाई 1969 को नील आमस्ट्रोंग ने चंद्रमा पर कदम रखा था लेकिन आपको एक और इंटरस्टिंग बात पता है कि उसी वक्त मतलब कि उधर नील आमस्ट्रोंग चांद पर कदम रख रहे थे और इधर बज एल्रिन अपना गला है जो कि इन्विजिबल है मतलब कि मिस्टर इंडिया का सौतेला भाई है लेकिन क्या आपको पता है कि काबली चना इंसिट्यूट सौरी सौरी आइमीन काबली इंसिट्यूट की फिजीशन और मैथेमेटीशन का ये मानना है कि डाक मैटर और कुछ नहीं बलकि प्राइमॉ प्राइमॉडियल ब्लाक होल्स युनिवर्स को तेरा अरब सालों से एक साथ जोड़े हुए हैं लेकिन इस कंसेप्ट में कितना दम है तो दोस्तों आपको जानकर खुशी होगी कि प्राइमॉडियल ब्लाक होल्स पर सबसे पहले डीप सड़ी हम सब के चाहिते सर्स्टीफ पर्फ्यूम का नाम है और पता है नासा वालों ने उस पर्फ्यूम को क्यों बनाय था क्योंकि वे चाहते थे कि एस्ट्रोनौट को स्पेस भेजने से पहले उनको खुश्बू से मिलवा दिया जाए अरे यार स्पेस के खुश्बू से नंबर फोर लड़की का सैटलाइट दोस्तों कि आपको पता है कि क्योटो उनिवर्सिटी के रिसर्च एक ऐसा सैटलाइट बना रहे हैं जोकि mostly लकडी का बना होगा और वे ऐसा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि स्पेस में कच्रा फुल टू भर चुका है और स्पेस में एक दो नहीं बलकि हजारों ऐसे से दोस्तों जब हम मेटल को जलाते हैं तो उसमें से हामफुल पार्टिकल्स रिलीज होते हैं जोकि बहुत जादा डेंजरस हैं दोस्तों क्या आपको पता है कि नासा एक कुत्ते को मंगल ग्रह पर भेजने वाला है और वे भी ऐसा वैसा कुत्ता नहीं बलकि फुल्टू रोबोटिक कुत्ता अब क्या है ना कि असली कुत्ते को तो भेज नहीं सकते ना क्योंकि मंगल ग्रह पर जाने में ही कम से कम साथ अब नासा वाले तो हर्शद महता है नहीं कि कहेंगे रिस्क है तो इश्क है राइट पर दोस्तों एक बैड निउस है कि अभी तक उन्हों ने डेट अनौंस नहीं किया है कि वो लोग उस रोबोट एक डॉग को कब भेजेंगे लेकिन टेंशन की कोई बात नहीं है भाईयो म मैं कौन सा आप से दूर हूँ बस सब्सक्राइब करो और बगल वाली घंटी को भी दबा दो अपडेट आते ही मैं आपको बता ही दूँगा क्या आपको पता है कि इंटरनाशनल स्पेस टेशन में बैक्टीरिया पर कई सालों से रिसर्च हो रहा था और उसमें ये पता चला है कि धर्ती के मुकाबले स्पेस में बैक्टीरिया बहुत जल्दी ग्रो करते हैं जादा स्ट्रॉंग हो जाते हैं और बहुत जादा खतरन और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि लेस ग्रैविटी में बैक्टीरिया का बॉड़ी ऐसे रिस्पॉंस करता है कि वे छोटे से पिद्दू से चिल गोजे महिंद्र बाहुबली बन जाते हैं मतलब कि स्पेस में हम हट्टे-कटे इनसान जाए तो कमजोर हो जाए और वे अंजान लेडी को लग गया था और जब वे बोले हेलो क्या ये धरती है तो उस अंजान लेडी ने कहा नई रे साले मैं तो एंड्रोमेटर गलेक्सी से बोल रही हूं वो क्या है ना अम्बानी नी जियो का टावर यहां भी फिट कराया है सौरी सौरी भाई लोगों दरसल उन्हों ने ये कहा था कि क्या तुम प्रैंक कर रहे हो और कॉल कट हो गया बेसिकली उस अंजान लेडी को ये लगा कि शायद कोई उनके साथ मजाग कर रहा है और उसके बाद टिम पीग भाईया ने अपने टुटर आइडी से उस अंजान लेडी से माफी भी मांगा सौरी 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 बच्ची की लोगे जान क्या नमबर एड तो वेल दोस्तों क्या आपको पता है कि इंटरनाशनल स्पेस टेशन में कितने बेडरूम्स हैं कितने बाथरूम हैं और कितने जिम हैं ये तो कॉमन बात है और इन फैक्ट तुम मेरे भाई बंदू हो तो तुमें तो गंटा होगा और वहाँ पर है एक फर्स क्लास जिम और पॉटी शॉटी करने के लिए दो बातरूम हैं पर वेट अ मिनिट स्पेस स्टेशन में एक बार छे एस्टोनॉट्स रहते हैं और उनके लिए बस दो बातरूम बहुत नाइंसाफी है दोस्तो क्या आपको पता है कि युनाइटेट किंग्डम की एक स्पेस एजेंसी स्पेस बेट 2021 में मतलब कि इसी साल जुलाए के महिने में चान पर अपना रोवर भेजने वाली है और वे भी ऐसा वैसा रोवर नहीं बलकि फुल्टू स्पेशल स्पाइडर रोवर और उसक इंट्रस्टिंग और अमेजिंग स्पेस वीडियो देखने के लिए अभी ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो और बगल के घंटे को भी दबा दो ताकि तुम आगे आने वाली कोई भी वीडियो को मिस ना कर सको और हम फिर मिलेंगे नेक्स वीडियो में और as always be a space lover and be a space य जाहिन